नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल CIVIL Trainer में। साथियों, चाहे आप मकान मालिक हैं या फिर आप एक सिविल इंजीनियर हैं, आज की यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही यूजफुल और इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको एक से चार मंजिला तक घर बनाने के लिए फुटिंग का क्या साइज रखना चाहिए, कॉलम का क्या साइज होगा और plinth beam में आपको क्या क्या साइज रखना चाहिए, साथ ही फुटिंग, कॉलम और plinth beam में आपको कैसे कैसे सरिया देना चाहिए, यानी कि आपको किस किस डाया का सरिया कैसे कैसे प्रोवाइड करना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको फुटिंग, कॉलम और plinth beam की कंप्लीट डिटेल देने वाला हूं। साथियों, मैं आपसे पक्का प्रॉमिस करता हूं कि आज की यह वीडियो अगर आप कंप्लीट देखते हैं तो यह वीडियो आपका घर बनाने में आपकी जरूर मदद करेगी। चलिए दोस्तों, ज़्यादा देरी न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं फुटिंग के बारे में। साथियों, अगर आप एक मंजिला घर बनाने जा रहे हैं, यानी कि सिर्फ आप ग्राउंड फ्लोर बना रहे हैं, तो उसमें आपको फुटिंग का डेप्थ कभी भी तीन फीट से कम नहीं रखना चाहिए। आप इस बात का जरूर ध्यान रखें कि फुटिंग का साइज तीन फीट से कम बिल्कुल ना हो। अगर आप रखना ही चाहते हैं तो तीन से चार फीट तक रख सकते हैं, पर मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आपको फुटिंग का साइज एक मंजिला यानी कि ग्राउंड फ्लोर बनाने के लिए लगभग सवा तीन फीट बाई सवा तीन फीट तक रखें, यानी कि लगभग एक मीटर बाई एक मीटर। अगर आप फुटिंग की डेप्थ की बात करें तो फुटिंग की डेप्थ भी आप सवा तीन फीट रख सकते हैं। तो साथियों, एक मंजिला घर बनाने के लिए आपको फुटिंग का साइज, उसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई आप सभी एक मीटर यानी कि सवा तीन फीट तक रख सकते हैं, जो कि एकदम सेफ है। अब फुटिंग रेनफोर्समेंट की बात करें तो फुटिंग में आपको 10 एम एम का डाया का सरिया यूज करना है, वह भी 6 इंच यानी कि 150 M M centre to centre spacing पर। चलिए साथियों, अब बात करते हैं डबल स्टोर यानी कि दो मंजिला घर के लिए। तो दो मंजिला घर के लिए आपको फुटिंग का साइज रखना चाहिए चार फीट बाई चार फीट, पर मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप फुटिंग का साइज साढ़े चार फीट बाई साढ़े चार फीट रखेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। और डेप्थ की बात करें तो डेप्थ इसकी आप पाँच फीट से कम बिल्कुल ना रखें। और अगर आप फुटिंग रेनफोर्समेंट की बात करें तो दो मंजिला घर के लिए आपको फुटिंग में बारह एम एम से कम डाया का सरिया बिल्कुल नहीं यूज करना है। दोस्तों ध्यान रखें कि कुछ मिस्त्री या फिर ठेकेदार दो मंजिला घर में भी दस एम एम का डाया का सरिया यूज कर लेते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। इसलिए आप जरूर ध्यान रखें कि दो मंजिला घर के लिए आपको बारह एम एम से कम डाया का सरिया यूज बिल्कुल नहीं करना है और स्पेसिंग छह इंच रखनी है एक सौ पचास M M centre to centre. अब बात करते हैं थ्री स्टोरी हाउस यानी कि तीन मंजिला घर। तो तीन मंजिला घर के लिए फुटिंग का साइज आपको पाँच फीट बाई पाँच फीट तक रखना चाहिए। और डेप्थ की बात करें तो इसकी डेप्थ आप छः फीट से कम बिल्कुल न रखें। और इसके सरिये यानी कि रेनफोर्समेंट की बात करें तो फुटिंग मैस में आप बारह एम एम से कम डाया का सरिया तो बिल्कुल यूज ना करें और इसकी स्पेसिंग आप छः इंच यानी कि एक सौ पचास M M centre to centre रख सकते हैं। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं फोर स्टोरी यानी कि चार मंजिला घर के लिए। तो दोस्तों फुटिंग का साइज इसमें आपको रखना चाहिए पाँच से छः फीट के बीच में, पर मैं आपको रिकमेंड करता हूं कि इसमें आप फुटिंग का साइज छः फीट बाई छः फीट ही रखें, यानी कि लगभग आपका दो मीटर बाई दो मीटर का फुटिंग का साइज हो जाएगा।
जिसमें आपके फुटिंग की डेप्थ भी आपको 6 फीट से कम नहीं रखनी चाहिए, पर मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इसमें आप फुटिंग की डेप्थ 7 फीट रखें, जो कि बेस्ट है। और इसके रेनफोर्समेंट की बात करें तो 4 मंजिला घर के लिए टॉप एंड बॉटम में आपको 12 एम एम से कम डाया का सरिया तो बिल्कुल नहीं यूज करना है, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करता हूं कि इसमें आप अगर आप 4 मंजिला घर बना रहे हैं तो 16 एम एम का डाया का सरिया यूज करें, जिसमें आप 6 इंच यानी कि 150 एम एम की सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग रखें। दोस्तों यह तो हुई फुटिंग की कंप्लीट डिटेल। अब बात करते हैं कि 1 से 4 मंजिला तक घर बनाने के लिए कॉलम के साइज और सरिया के बारे में।
तो सबसे पहले अगर आपको एक मंजिला घर बनाना है यानी कि सिर्फ ग्राउंड फ्लोर बनाना है तो उसमें आपको कॉलम का साइज रखना चाहिए 9 इंच बाई 9 इंच यानी कि 230 एम एम बाई 230 एम एम। दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि आपको कॉलम का साइज 9 इंच बाई 9 इंच से कम बिल्कुल नहीं रखना चाहिए, यह कॉलम का मिनिमम साइज होता है। और दोस्तों दो कॉलम के बीच की दूरी आप 3 से 5 मीटर तक रख सकते हो, यानी कि 10 से 16 फीट तक आप इसकी दूरी रख सकते हो, इससे ज्यादा दूरी नहीं होनी चाहिए। बात करते हैं कॉलम रेनफोर्समेंट की। दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि आपको 12 एम एम से कम डाया का बार तो इसमें बिल्कुल नहीं देना है। अगर आप सिर्फ एक मंजिला घर बना रहे हैं और आपके कॉलम का साइज है 9 इंच बाई 9 इंच तो इसमें आप 12 एम एम के 4 बार दे सकते हो। तीसरा है दोस्तों कि कॉलम में आपको रिंग कौन सी देनी चाहिए। दोस्तों कॉलम में आपके 8 एम एम डाया की रिंग लगेगी, 8 एम एम से कम डाया की रिंग आपको नहीं रखनी है। रिंग की स्पेसिंग की बात करते हैं तो रिंग की स्पेसिंग 6 इंच यानी कि 150 एम एम सेंटर टू सेंटर रहेगी। अब दूसरा है दो मंजिला यानी कि डबल स्टोरी घर। अगर आप दो मंजिला घर बनाने जा रहे हैं तो इसमें आपका कॉलम का मिनिमम साइज रहना चाहिए 9 इंच बाई 12 इंच यानी कि 230 एम एम बाई 300 एम एम। और इसमें सरिये की बात करें तो आपको 12 एम एम के 6 बार इसमें देने हैं और स्टीरअप वही रहेगी 8 एम एम डाया की, जिसकी स्पेसिंग होगी 6 इंच सेंटर टू सेंटर यानी कि 150 M M centre to centre. Overall बात करें तो आपको दो मंजिला घर के लिए कॉलम का साइज रखना है 9 इंच बाई 12 इंच, जिसमें आपको 12 एम एम के 6 बार प्रोवाइड करने हैं। रिंग वही आपकी 8 एम एम डाया की रहेंगी, जिसकी स्पेसिंग रहेगी 6 इंच यानी कि 150 M M centre to centre. अगला है 3 मंजिला यानी कि 3 storey house. दोस्तों 3 मंजिला घर बनाने के लिए आपको कॉलम का साइज रखना है 9 इंच बाई 14 इंच यानी कि 230 एम एम इंटू तीन सौ पचास एम एम। और अगर हम कॉलम रेनफोर्समेंट की बात करें तो 3 मंजिला घर के लिए आपको कॉलम में 6 बार रखने हैं 12 एम एम के, वही जो हमने 2 मंजिला घर में भी रखे थे। और रिंग 8 एम एम डाया की रहेगी, रिंग की स्पेसिंग भी आपको 6 इंच यानी कि 150 एम एम ही रखनी है। तो ओवरऑल बात करें तो आपको 2 मंजिला घर में और 3 मंजिला घर बनाने के लिए आपको कॉलम का साइज ही चेंज करना है, बाकी कॉलम का डाया और रिंग का डाया या फिर रिंग की स्पेसिंग आपकी सेम रहेगी। अब अगला है 4 स्टोरी यानी कि 4 मंजिला घर। दोस्तों 4 मंजिला घर के लिए आपको कॉलम का मिनिमम साइज रखना है 9 इंच बाई 15 इंच यानी कि 230 इंटू तीन सौ पिछहत्तर एम एम। और दोस्तों इसके सरिये की बात करें, इसका सरिया आपको ध्यान रखना है कि चारों कॉर्नर पर आपको 4 बार रखने हैं 16 एम एम डाया के।
वह भी कॉलम के चारों कॉर्नर पर। और दो बार आपको देने हैं 12 एम एम डाया के कॉलम के सेंटर पर, जैसे कि आप देख पा रहे हो। कुछ इस तरह से आपको दोनों बार कॉलम के सेंटर पर देने हैं। टोटल छह बार हुए, जिसमें आपके चार बार तो हुए 16 एम एम के और दो बार हुए 12 एम एम के। और स्टीरअप की बात करें तो इसमें आपको स्टीरअप का डाया 10 एम एम का देना है, वहीं 6 इंच यानी कि 150 एम एम की सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग पर।
तो दोस्तों यह तो हुआ एक से चार मंजिला तक घर बनाने के लिए कॉलम की कंप्लीट डिटेल। अब बात करते हैं प्लिंथ बीम के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं एक मंजिला घर के लिए। दोस्तों अगर आप एक मंजिला घर बना रहे हैं तो उसमें आपको प्लिंथ बीम का क्या साइज रखना है। तो एक मंजिला घर के लिए आपको प्लिंथ बीम का साइज कम से कम 9 इंच बाई 9 इंच का ही रखना है, यानी कि 230 एम एम इंटू दो सौ तीस एम एम का आपको प्लिंथ बीम का साइज रखना है। और इसमें रेनफोर्समेंट की बात करें तो प्लिंथ बीम में आपको चार बार रखने हैं, दो बार टॉप में 12 एम एम के और दो बार बॉटम में 12 एम एम के। अब बात करते हैं स्टीरअप यानी कि रिंग की। तो दोस्तों वैसे तो आप एक मंजिला घर के लिए 6 एम एम डाया बार की रिंग भी दे सकते हो, पर मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप कम से कम 8 एम एम डाया बार की रिंग ही प्रोवाइड करें, जो कि इसके लिए अच्छा रहेगा। और स्टीरअप के बीच यानी कि दो रिंगों के बीच में आपको स्पेसिंग 5 इंच यानी कि 125 एम एम रखनी है सेंटर टू सेंटर। तो कुल मिलाकर ओवरऑल बात करें तो आपको एक मंजिला घर के लिए साइज रखना है 9 इंच बाई 9 इंच का, यानी कि 230 एम एम इंटू दो सौ तीस एम एम का। और उसमें आपको चार बार देने हैं 12 एम एम डाया के, दो बार टॉप में दो बार बॉटम में। और रिंग की स्पेसिंग आपको 5 इंच रखनी है और रिंग का सरिया 8 एम एम का रहेगा। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं टू स्टोरी यानी कि दो मंजिला घर की। दोस्तों अगर आप दो मंजिला घर बनाने जा रहे हैं तो इसमें आपको प्लिंथ बीम का साइज रखना है 9 इंच बाई 12 इंच यानी कि 230 इंटू तीन सौ एम एम का। और इसमें सरिये की बात करते हैं तो इस बीम में आपको टोटल 5 बार रखने होंगे, जिसमें आपके टॉप में दो बार रहेंगे 12 एम एम के और बॉटम में दो बार आपके 12 एम एम के रहेंगे। और इसमें आप तीसरा बार बीच में एक्स्ट्रा दे सकते हो 10 एम एम डाया का, पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप पांचों बार 12 एम एम डाया के ही रखें, दो बार टॉप में और तीन बार बॉटम में। बात करते हैं रिंग की, तो रिंग का आपको डाया रखना है 8 एम एम का और रिंग की स्पेसिंग आपको रखनी है 125 M M centre to centre. अगला है जी प्लस टू यानी कि 3 storey house. दोस्तों अगर हम 3 मंजिला घर बना रहे हैं तो उसमें प्लिंथ बीम का साइज वही रहेगा जो हमने 2 मंजिला घर में भी रखा था, यानी कि 9 इंच बाई 12 इंच का, 230 एम एम इंटू तीन सौ एम एम का। पर इसमें सरिया यानी कि रेनफोर्समेंट बदल जाएगा। 3 मंजिला घर के लिए आपको प्लिंथ बीम में टोटल 5 बार देने होंगे, जिसमें आपके 2 बार टॉप में 12 एम एम के रहेंगे और बॉटम में आप 16 एम एम के 3 बार प्रोवाइड कर सकते हैं। और स्टीरअप का बार डाया आपका वही रहेगा 8 एम एम डाया का और स्पेसिंग आप वही 5 इंच रखें, यानी कि 125 M M centre to centre पर। अगला है 4 storey house यानी कि 4 मंजिला घर। दोस्तों 4 मंजिला घर में आपको बीम का साइज रखना है 9 इंच बाई 15 इंच का, यानी कि 230 एम एम इंटू तीन सौ अस्सी एम का। दोस्तों इसमें आपके 6 बार लगेंगे, 4 बार 16 एम एम के रहेंगे और 2 बार इसमें आपको 12 एम एम के रखने होंगे। दोस्तों 16 एम एम के बार टॉप एंड बॉटम के चारों कॉर्नर पर आएंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हो, और 2 बार आपको मिडिल में रखने होंगे 12 एम एम डाया के। और इसमें आपको स्टीरअप 10 एम एम डाया का रखना है और स्टीरअप का स्पेसिंग आप 6 इंच यानी कि 150 M M centre to centre रख सकते हैं। तो साथियों यह तो हुई 1 से 4 मंजिला तक घर बनाने के लिए कॉलम, plinth beam और फुटिंग की कंप्लीट डिटेल। अब मैं आपको कुछ कॉमन बातें बताने जा रहा हूं जो कि आपको जरूर जान लेनी चाहिए, जैसे कि चाहे आप फुटिंग की कास्टिंग करें या plinth beam की कास्टिंग करें या आप कॉलम की कास्टिंग करें, आपको ध्यान रखना है कि उसमें जो आप बार यूज करेंगे वह एफ ई 500 से कम ग्रेड का नहीं होना चाहिए। सेकंड, कंक्रीट ग्रेड आपका मिनिमम एम ट्वेंटी उससे कम नहीं होना चाहिए, जिसमें आपका एक पार्ट सीमेंट का रहेगा, डेढ़ पार्ट सैंड और 3 पार्ट एग्रीगेट, यानी कि एक डेढ़ तीन से कम रेशो का आपका कंक्रीट नहीं होना चाहिए। थर्ड, कंक्रीट कवर। साथियों आपको ध्यान रखना है कि फुटिंग में आपका 40 से 50 एम एम का कवर होना चाहिए और कॉलम या फिर beam में 25 से 30 एम एम तक का कवर होना चाहिए। फोर्थ, वाइब्रेटर। साथियों ध्यान रखना है कि कोई भी कंक्रीट करते हुए प्रॉपर ढंग से वाइब्रेटर का यूज किया जाना चाहिए। नंबर फिफ्थ है क्यूरिंग। आपको ध्यान रखना है कि कोई भी कंक्रीट करने के 24 घंटे बाद उसको अच्छी तरीके से क्यूरिंग किया जाना चाहिए। साथियों आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं दोस्तों एक और नई वीडियो में एक और नई वीडियो लेक्चर के साथ। तब तक दोस्तों आप सबको मेरा नमस्कार और वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।